दोस्तों, आप सभी से नमस्कार। आप देख रहे हैं Faridabad News. मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। इस वक्त हमें चिरसी गांव में और बाढ़ का पानी एक दो दिन पहले यहां तक पहुंचा था और रोड के उधर भी पानी पहुंच गया था। ये रोड मंझावली की तरफ जाता है। नया रोड अभी बनाया जा रहा है जो सीधा पुल की तरफ जाएगा। तो चालू रोड है और बहुत व्यस्त रोड होने वाला है, उसके बावजूद भी पानी यहाँ तक पहुँच गया। अभी बहुत सारे किसान परेशान हैं क्योंकि उनकी फसलों का काफ़ी नुकसान हो चुका है। जिन्होंने धान लगाया था, आप लोग देख रहे हैं, धान की फसल अब फसल नहीं दिखाई दे रही है, जो गंदगी रही होगी इस पर जमा हो गई है। ये घास देखिए, घास घास वास दिखाइए, घास ही नष्ट हो गई है तो फसल का क्या होगा। बाकी ये किसान है, किसान कुछ बताएंगे। सर नमस्कार।
नमस्कार।
सर क्या नाम है आपका?
परवीन।
कहाँ रहते हैं आप?
चीरसी गांव में।
चिरसी गांव में। तो पानी यहाँ तक पहुँच गया था?
हाँ, यहाँ तक, इससे उस तरफ भी दूसरे गांव में अलीपुर में भी गया है।
कितने दिन पानी रहा यहाँ पर?
यहाँ तीन चार रोज तो लगातार ही रहा है, कल से ही उतरा है।
तो तो फसल का क्या नुकसान हुआ है, क्या लग रहा है आपको?
फसल सब नुकसान ही है, इसमें क्या होगा, ये मिट्टी चिपकी हुई है।
हम्म अब होगा धान वान है?
नहीं, मुश्किल है।
अब मुश्किल है, जी नहीं पाएगी।
हम्म, अब मुश्किल है। नहीं।
तो कितनी फसलों का नुकसान हुआ हुआ गांव की बात करें तो?
अगर गांव की बात करें तो कम से कम जो अपने गांव की है, कम से कम कम से कम लगाए तो पाँच सौ सात सौ एकड़ तो आराम से हो ही जाती है।
यानी सबका ही नुकसान हो गया, जिनकी भी फसलें डूबी।
हाँ, सबका है, किसी का नहीं है।
अब लग नहीं रहा है कि फसलें हो पाएगी, धान उग पाएगा, सब्जियां भी ख़त्म है और इसी वजह से महंगाई बढ़ रही है शहरों में, हैं?
ये सब सब्जी भी है, ये इधर तोरई है और है दो सब सब्जी खत्म है। हाँ। हाँ, सारा तोरई है, लौकी है, सब खत्म है यहाँ।
सारी सब्जियां महंगी हैं भाई साहब। किसान पब्लिक कह रही टमाटर क्यों महंगे होंगे, पब्लिक को नहीं पता जब किसान की फसल ही नहीं होगी तो कहाँ से खाने को मिलेगा।
हम्म। हम्म। सब इसमें सब सब्जी थी, ये सब्जी सब खत्म है ये।
हम्म हम्म। यहाँ से सब्जियां बहुत जाती Chirsi से, किसानों का गांव है।
सब्जी धान सब। हाँ हाँ।
चलो अब तो राहत है खैर, पानी ख़त्म हो रहा है।
हाँ, पानी से, से राहत है, लेकिन इसका देखते हैं सरकार क्या करती है इसमें।
हम्म। अभी किसानों की मांग है थोड़ा इनका ध्यान रखा जाए, जो भी नुकसान हुआ है। वैसे तो सरकार ने बोल दिया है कि एक सर्वे हो और सर्वे के आधार पर जिसका जो भी नुकसान है उसकी भरपाई की जाए, ऐसा बोला गया है। बाकी देखते हैं ग्राउंड पर सरकार कितना कामयाब होती है किसानों की मदद करने में। फिलहाल चिरसी गांव से लाइव है, मुझे लगता है आसपास जितने भी गांव हैं इसी प्रकार से सबका हाल होगा।
हाँ, सभी ये पीछे कबूलपुर है, अमीपुर है, आगे मझावली है, सब इसी में सबका ऐसा ही हाल है।
हम्म हम्म बिल्कुल। जितने भी गांव आसपास हैं कह रहे हैं सबकी फसलें डूब गई और सभी किसानों की फसलें स्वाहा हो गई बाढ़ में।
हाँ ये
उसको तो कोई रोक नहीं सकता था, लेकिन सरकार अगर इनकी मदद करेगी तो दोबारा ये खड़े होंगे, दोबारा फसलें उगाएंगे और दोबारा दाना पानी मिलेगा पब्लिक को, नहीं तो महंगाई काफ़ी बढ़ेगी इसकी वजह से।
हाँ, महंगाई तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी।
दिल्ली एनसीआर और पलवल तक बाढ़ ने काफ़ी तबाही मचाई।
सारा जो जमा पूंजी थी पहले इसमें लगा दी, जो भी खाद दवा वो सब लगा दी, अब कहाँ है आगे अब कोई फसल भी नहीं होनी है क्योंकि इसकी प्योर तैयार नहीं है इसकी।
हम्म हाँ जी बिल्कुल, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। देखते हैं आगे क्या होता है, जो भी होगा आपको बताएंगे। Faridabad News से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।